सो, हम लोग देखेंगे कि आप लोग AKTU Convocation के लिए कैसे रजिस्टर कर सकते हो। सबसे पहले क्रोम पे आके आप लोग को AKTU की वेबसाइट पे जाना है, जो कि आप ऑलरेडी इस पे देख सकते हो। और उस पर आने के बाद सबसे ऊपर जो आप लोग का लिंक है रिगार्डिंग रजिस्ट्रेशन के लिए, उसको आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है। और उसको ओपन करने के बाद ये पूरी डिटेल है जिसको आप पढ़ सकते हो आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेके भी। उसके बाद आप लोग को क्लिक here दिख रहा होगा, उसको आपको क्लिक करके अपनी डिटेल देखनी है, अपने आप को रजिस्टर करना है, अपने एनरोलमेंट नंबर और AKTU रोल नंबर जो है आप लोग को फिल करना होगा। एनरोलमेंट नंबर आप लोग AKTU के रिजल्ट में भी दे सकते हो अगर भूल गए हो तो। दोनों चीज़ को फिल करने के बाद आप लोग को पेमेंट भी करना है जो कि वन थाउजेंड रुपीज़ का है। आपको उसको पेमेंट करने के बाद अपना डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे आप पूरा अपना जो रजिस्टर्ड प्रोफाइल है उसको डाउनलोड कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने अभी पेमेंट नहीं किया है, इसलिए मेरे में अभी मेरी पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है। बट आप चाहें तो इसको पेमेंट करके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो अगर आपको जाना है तो।